धर्म प्रेमी सज्जनों तथा आर्य बंधुओं, मुझे इस काम को करते हुए आज उनतालीस साल पूरा होने को जा रहा है। इस्लाम वाले जो भी आए, मुँह के बल गिरे। डिबेट करने के लिए किसी के पास कोई मुद्दा नहीं है या मादा नहीं है, योग्यता नहीं है। लेकिन कुछ लोग ऐसे हैं जो लफाजी करने में लगे हुए हैं। एक का अभी मैं आप लोगों को दिखाऊंगा, इसका नाम है इब्राहिम। इस इब्राहिम की बोलती बंद कर दी थी बहुत पहले, कई वर्ष हो गया है, और इसकी बोलती बंद कर दी थी और इसका वीडियो बनाना भी बंद हो गया था। लेकिन कल रात्रि में मेरे पास मेरे एक बहुत ही घनिष्ठ वकील साहब माननीय एडवोकेट सत्यकेतु जी ने ये वीडियो मुझे भेजा है और लिखा है कि पंडित जी देखिए, ये आपको जवाब देने लगे हैं, इसलिए मैं आप लोगों के सामने इसे लाना बड़ा उचित समझा, लाजिम समझा। और ये वीडियो किनके द्वारा बनाया गया है, कौन ये बोल रहे हैं, क्या बोल रहे हैं, उसे मैं सुनाऊंगा। फिर ये कुरान कलामुल्लाह का होना संभव है या नहीं? कुरान तो कलामुल्लाह नहीं है, मेरी चुनौती इस्लाम जगत को पहले से दी हुई है, आज तक इसका कोई जवाब नहीं आया, ना जवाब दे पा रहे हैं। और केवल मैं एक ही नहीं है, ऐसी बहुत सारे एक्स मुस्लिमों ने इस कुरान को अल्लाह को चुनौती दिया हुआ है कि कुरान को कलामुल्लाह, कुरान को कलामुल्लाह सिद्ध करो। आज तक किसी के द्वारा कुरान कलामुल्लाह सिद्ध नहीं हो पाया, लेकिन लफाजी करने वालों को लफाजी कैसे हटाएंगे? ये क्या भांज रहा है, ये सुनिए पहले, फिर उसके बाद मैं इसका जवाब दे रहा हूँ। और कुरान से ही मैं उठाऊंगा सवाल कि कुरान कलामुल्लाह है अथवा नहीं। ये दुनिया वाले इसे जाने, समझें, देखें, समझने का प्रयास करें कि कुरान सही अर्थों में कलामुल्लाह का होना संभव है या नहीं। तो देखिए पहले ये वीडियो, ये वीडियो कुरान का पैगाम यूट्यूब चैनल की जानिब से इंडियन मुस्लिम पैनल पर, चैनल पर अपलोड की जा रही है। ये इसका हेडिंग है, इसका शीर्षक है। और यहाँ बोलने वाले इब्राहिम है, जबकि ये इस्लामिक स्कॉलर नहीं है।
بسم الله الرحمن الرحيم.
आजकल कुछ लोग इस झूठ और इस गलत बात को बहुत फैलाने का प्रयास कर रहे हैं कि कुरान में यह लिखा है कि धरती चपटी है। विशेष रूप से आर्य समाज के लोग इस तरह की झूठी और बेबुनियाद बात को फैलाने का प्रयास कर रहे हैं। कमेंट्स में काफ़ी बार देखने को ऐसा मिला। ये एक इमेज है जिसे कहते हैं द ब्लू मार्बल इमेज. ये इमेज मंजर आम पर आई थी 1972 में। उससे पहले इस पृथ्वी पृथ्वी पर रहने वाले लोगों को ये इस बात का अंदाज़ा नहीं था कि यह धरती हमारी देखने में इस शेप की है। लेकिन इस इमेज के रिलीज़ होने के बाद अपोलो 17 का जो मिशन था, जो सक्सेसफुल हुआ 1972 में, उसके बाद कुछ लोग भारत में विशेष रूप से उछलने लगे और उन्होंने ये कहना शुरू किया कि उनके यहाँ इस धरती के आकार, इसके शेप के बारे में कुछ ऐसा ही उनके ग्रंथों में लिखा है। लेकिन उन्होंने इसके साथ यह भी झूठ फैलाना शुरू किया कि साहब कुरान में यह लिखा है कि धरती चपटी है। इस तरह का झूठ, इस तरह का फरेब आपको पता है, आर्य समाज के लोग इसी तरह के झूठ और फरेब का सहारा लेते हैं।
इसने कहा कि आर्य समाज के लोग इस तरीके से झूठ और फरेब का सहारा लेते हैं। और आर्य समाज के कौन लोग हैं जो इस झूठ और फरेब का सहारा लिया, उसका नाम बताने की हिम्मत इसमें नहीं है। और मैं पहले ही बोला हूँ कि इसकी दुकानदारी मैं बहुत पहले ही बंद कर दी थी, ये दोबारा ये शुरू किया है। तो मैं इसे ये बता दूँ कि आर्य समाज के लोगों की बात जहाँ तक है, तो आर्य समाज में कुरान पर ज़्यादातर काम मेरा किया हुआ है, लेकिन मैंने अपने वक्तव्य में कहीं पर भी ये नहीं कहा कि कुरान में धरती चपटी है या चपटी बताई गई है। इसमें ये झूठ खुद बोल रहा है, औरों को झूठा बता रहा है। इसको सुनते जाइए आगे आगे और क्या कह रहा है।
लेकिन उसके बाद भी हाल यह है कि उनकी तरफ दुनिया में किसी ने आज तक तवज्जो नहीं दिया है। सबसे पहले इस विषय में यह
ये कह रहा है कि दुनिया में आज तक उसकी तरफ कोई तवज्जो नहीं दिया। ये कितना बड़ा झूठ बोल रहा है, देखिएगा। दुनिया में तवज्जो ना देते होते तो आज लोग मुझे जानते कैसे, लोग मुझे किस तरीके से संपर्क करते, और तुझे वीडियो बनाने की ज़रूरत ही क्यों पड़ती। ये अपने आप में झूठा है, दूसरे को झूठा बता रहा है। सुनिए आगे क्या बोल रहा है।
जान लीजिए कि अरबी भाषा में भूमि और पृथ्वी, यानी लैंड या ग्राउंड और अर्थ, इन दोनों के लिए एक ही शब्द आता है और वो शब्द है अल अर्द। अल अर्द का मतलब होता है, अगर उर्दू में कहूं तो ज़मीन। जिस तरह से ज़मीन एक ही वर्ड है उर्दू में, भूमि के लिए भी और पृथ्वी के लिए भी।
देखिए, यह ज़मीन अल अर्द बताया है कि ज़मीन भूमि के लिए बताई गई है, लेकिन इस भूमि को अल्लाह ने पहाड़ गाड़ करके टलने से रोका है। ये भूमि अल्लाह को और अल्लाह अल्लाह वालों को लेकर लुढ़कने वाली थी, इसलिए अल्लाह ने इस ज़मीन को ठीक रखने के लिए पहाड़ का दबाव डाला। अस्समाई बनाहा रफ़अहा समकहा फसव्वाहा वअग़तश लैलहा वअख़रज दुहाहा वल अर्द बअद ज़ालिका दहाहा अख़रज मिन्हा माआहा व मरआहा वल जिबाल अरसाहा। यह सूरा नबा के अंदर में अल्लाह ताला ने ज़िक्र फरमाया। तीस सिपारा यहीं से शुरू हो रहा है कि अल्लाह ने आसमान को बनाया, फिर इसको दुरुस्त किया। इसका मतलब अल्लाह ने जब आसमान को बनाया था वो दुरुस्त नहीं था। दुरुस्त माने ठीक करना, ठीक किया, फिर इसको बुलंद किया, यानी अल्लाह ने जिस समय आसमान को बनाया था वो बुलंद भी नहीं था, बुलंद किया, ऊंचा किया। फिर ज़मीन को आरास्ता किया, जिस ज़मीन की बात ये कर रहे हैं उस ज़मीन को आरास्ता किया यानी बिछाया, और ज़मीन को ठीक रखने के लिए पहाड़ का दबाव डाला। पहाड़ का दबाव डाला, जो सूरा नबा के अंदर में ये बात बताई गई है। पहाड़ का दबाव डाला, ज़मीन इधर उधर लुढ़कने ना पाए, अर्थात ज़मीन को लुढ़कने से यानी मुसलमानों को लुढ़क जाने से अल्लाह ने बचाया। ये, ये लोग आसमान में किस चीज़ का हाल पूछते हैं। पहली बात तो इसने जो शुरू किया है इसकी शुरुआत ही गलत है। इसकी शुरुआत जो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम से शुरू किया है, अल्लाह के नाम से शुरू करते हैं, जो बड़ा मेहरबान, जो बड़ा है, यानी जो अल्लाह बोल रहा है वो अल्लाह बड़ा नहीं है। जो अल्लाह बड़ा है, जो कोई और है, जो ऋषि दयानंद ने सवाल उठाया है, ये अल्लाह नहीं है, अल्लाह कोई और है जो बड़ा है, उसके नाम से ये शुरू किया। और वो रहमान भी है और रहीम भी है, कृपालु भी है, लेकिन ये अल्लाह रहमान नहीं है, रहीम भी नहीं है। अल्लाह अगर रहमान और रहीम होते तो फिर पशुओं के गले में छुरी चलाने का हुक्म क्यों और कैसे देते? इससे ये साफ पता लग रहा है कि इसकी शुरुआत ही गलत है। तो यहाँ क्या बोला, अम्मा यतसालून अनिन नबाइल अज़ीम, ये लोग आ, आपस में किस चीज़ का हाल पूछते हैं, एक बड़ी खबर का हाल।
जिसमें लोग इख्तिलाफ कर रहे हैं। देखो, उन्हें अनकरीब ही मालूम हो जाएगा। क्या मालूम होगा? फिर उन्हें अनकरीब ही मालूम, ज़रूर मालूम हो जाएगा। क्या ज़मीन, क्या हमने ज़मीन को बिछोना और पहाड़ों को ज़मीन की मेखें नहीं बनाया? देखिए, पहाड़ों को वल जिबाल औतादा <clears throat> वल, यहाँ पहाड़ को ज़मीन लुढ़कने के लिए, लुढ़कने ना पाए, उसके लिए दबाव डाला। और हमने तुम लोगों को जोड़ा जोड़ा पैदा किया। अब जोड़ा जोड़ा पैदा किया, ये अल्लाह कह रहे हैं, लेकिन जोड़ा कहाँ पैदा किया? अल्लाह ने आदम को एक को पैदा किया, बाद में उसकी जोड़ी बनाई, वो भी उसकी पसली की हड्डी से। ये विज्ञान विरुद्ध है, मानवता विरुद्ध है, सृष्टि नियम विरुद्ध है। अल्लाह को, अल्लाह ने आदम को बनाया, आदम के शरीर को बनाया मिट्टी से, लेकिन अल्लाह को ये मालूम नहीं, ना अल्लाह वालों को ये पता है कि सृष्टि बनती है कैसे। ये पहला अमैथुनी सृष्टि है, वो ज़मीन यानी ज़मीन को इसीलिए माता कहा गया है। माँ के गर्भगृह से ही असंख्य जीव पैदा हुए हैं और शरीर बनता है माँ के उदर में, लेकिन अल्लाह के पास कौन सा उदर है, किस तरीके से अल्लाह ने बनाया? तो ये बेतुकी बातें किस प्रकार से कही गई है कुरान में। ये कुरान ईश्वरीय ज्ञान नहीं है जिसका मैं यह हवाला दे रहा हूँ। आगे सुनिए क्या बोल रहे हैं।
लेकिन कॉन्टेक्स्ट से बात क्या कही जा रही है, इसके कॉन्टेक्स्ट से इस बात का अंदाज़ा लगता है कि हम जब ज़मीन बोल रहे हैं या अरबी का अर्ज़ बोल रहे हैं तो उसका क्या अर्थ है। उसका अर्थ भूमि है अथवा पृथ्वी है। उदाहरण से समझ लीजिए, अगर किसी शख्स ने यह कहा कि मैंने ज़मीन खरीदी है,
<clears throat> इसकी विश्लेषण की आवश्यकता नहीं है। वो ज़मीन के लिए तो मैंने बता दिया कि वो ज़मीन इधर उधर लुढ़कने ना पाए, उसके लिए ये बताया गया है कि पहाड़ का दबाव डाला, पहाड़ के दबाव से ज़मीन टिकी हुई है। इससे दुनिया के लोग अनायास ही समझ जाएंगे, पता लग जाएगा कि सच्चाई क्या है। धरती को बनाना अल्लाह को आता है क्या? इसलिए इसीलिए तो मैं बोला कि आदम को अल्लाह ने बनाया, मिट्टी से बनाया। तो मिट्टी से बनाया, मिट्टी जब दुनिया बनाने से पहले कोई वस्तु थी ही नहीं, तो अल्लाह को मिट्टी कहाँ से मिली? अब बिना स्ट्रक्चर का, बिना कोई रूपरेखा का आदमी का बनाना, इंसान का बनाना, आदम का बनाना क्यों और कैसा संभव होगा? और अल्लाह ने फिर यहाँ कहा जो मैं आपको अभी सुनाया हूँ, जोड़ा जोड़ा बनाया, लेकिन अल्लाह ने जोड़ा नहीं बनाया, वहाँ आदम को अकेले को बनाया। लेकिन ये बात अपने आप में झूठी हो रही है। इसलिए मैं आज कुछ और सृष्टि नियम की बातों को इसे बताना चाहूँगा जो ये नहीं जानता है। सृष्टि क्या, सृष्टि नियम क्या है, ये देखिए अल्लाह ने क्या कहा है। सृष्टि बनाने का तरीका अल्लाह का देखिए। यह है सूरा कलम, सूरा नंबर 68। यहाँ पर मैं आयत सात तक आप लोगों को पढ़ करके सुना रहा हूँ। नून वल कलमी वमा यस्तुरून मा अंत बिनिअमति रब्बिका बिमजनून व इन्न लका ला अजरा अजरा गैर ममनून व इन्नका लअला खुलिक़ल अज़ीम खुलिक़िल अज़ीम। फसब फसत फसतुबसिरु फसतुबसिरु वयुबसिरून बिअयकुमुल मफ्तून। इन्न रब्बक हुवल अअलमु बिमा बिमन ज़ल्ल अन सबीलिही व हुवा अअलमु बिल मुहतदीन। क्या ने बोला कि नून कसम है कलाम की, कलम की कसम खा रहे हैं आप अल्लाह, कसम है कलम की और कसम है उन फरिश्तों की लिखने की जो आमाल के लिखने वाले हैं, कि आप अपने रब के फजल से मजनून नहीं हैं जैसा कि नबूवत के मुनकिर लोग कहते हैं। और बेशक आपके लिए इस अहकाम की तबलीग पर जैसा अज्र है जो कभी कभी ख़त्म होने वाला नहीं है। और बेशक आप अखलाक के आला पैमाने पर हैं जो सो उनकी बेहुदा बातों का नम ना कीजिए, गम ना कीजिए। और और भी देख लेंगे और ये लोग भी देख लेंगे कि तुमने किसको जुनून यानी पागलपन था। आपका परवरदिगार उसकी भी खूब जानता है जो उसकी राह से भटक भटका हुआ है, और यह राह पर चलने वाले वालों की खूब खूब जानता है, वो राह पर चलने वालों को खूब जानता है। यहाँ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में बड़े अक्लमंद हैं। यहाँ तफसीर इब्न कसीर में लिखा है।
नून वगैरह जैसे हुरूफ हिज्जा का तफसीली बयान सूरा सूरा वो, सूरा बकर के शुरू में गुज़र चुका है। इसलिए यहाँ दोबारा उसकी बताने की ज़रूरत नहीं है। कहा गया है कि नून नून से मुराद है बड़ी मछली। नून माने नमक मत समझना, सॉल्ट मत समझना। यहाँ नून के माने अल्लाह ने बड़ी मछली कहा है कि जो पूरी दुनिया को घेर लेने वाली पानी पर है, जो पूरी दुनिया को घेर लेने वाली पानी पर है। मैं इन अकल के दुश्मनों को, यानी इब्राहिम हो या इब्राहिम के पूरे वंशज हो, मैं सबको ये बता रहा हूँ कि दुनिया को, पूरी दुनिया को घेर लेने वाली पानी है। इसका मतलब वो दुनिया से बड़ी होगी। जो पानी की जगह है, पानी रखने की जो जगह है, वो दुनिया से बड़ी है। जब दुनिया से बड़ी है तो दुनिया में रखा कैसा जाएगा? देखिए, इन्होंने अकल का प्रयोग किया कि नहीं किया। इन्होंने दुनिया और को मूर्ख कह रहा है, और को जाहिल बता रहा है, लेकिन कितनी जहालत इस कुरान में भरी पड़ी है, इसको मैं दर्शाना चाह रहा हूँ। देखिए, ये क्या बोला है कि वो <clears throat> मछली है जो पूरी दुनिया को घेर लेने वाली पानी पर है। जो मछली है वो मछली पूरी दुनिया को घेर लेने वाली थी, यानी मैं दुनिया को घेर लेगी तो इसका मतलब ये हुआ कि वो पानी भी दुनिया से ज़्यादा है, बड़ा है, मछली भी बड़ी है, जो सातों आसमानों को उठाए हुए हैं। देखिए, सातों आसमानों को कौन उठाए हुए हैं? मछली। दुनिया वालों ज़रा अकल का ताला खोलें, अकल का पर्दा हटाएं कि कुरान का अल्लाह क्या फरमा रहे हैं, क्या बता रहे हैं, जो सातों आसमान को उठाए हुए हैं। इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है कि सबसे पहले खुदा ताला ने कलम को पैदा किया। सबसे पहले खुदा ताला ने कलम को पैदा किया। मैंने कई बार सवाल उठाया, कलम पैदा करने वाली चीज़ है या बनाने वाली चीज़ है? लेकिन अल्लाह ने अगर कलम को पैदा भी किया तो किस चीज़ से पैदा किया? जैसा हवा को तो पैदा किया आदम की बायां पसली की हड्डी से, वैसे कलम को किस चीज़ से पैदा किया अल्लाह ने? और जहाँ तक बनाने की बात है तो रॉ मटेरियल क्या है, किस चीज़ से कलम को बनाई गई? और उसने फरमाया लिख, किसको फरमाया? कलम को उसने फरमाया, यानी यही अल्लाह ने, ये जो कुरान, जो ये अल्लाह की चर्चा कर रहे हैं, इस कुरान के अल्लाह ने ये बोला कलम को लिख। उसने कहा क्या लिखूं? किसने कहा? कलम ने। दुनिया वालों से मैं पूछना चाहता हूं, इन अकल के दुश्मनों को ज़रा बराए मेहरबानी आप लोग ये समझाएं, ये बताएं कि कलम जड़ है या चेतन है। जड़ रूपी कलम से कहा जाना, बतलाया जाना, जवाब देना संभव है क्या? ये अपने को अकलमंद बतला रहे हैं। सुनिए ज़रा इनकी अकलमंदी। कलम ने कहा क्या लिखूं? तो अल्लाह ने फरमाया तकदीर लिख डाल।
तकदीर लिख डाल। किसकी तकदीर? अभी दुनिया बनी नहीं है, दुनिया में लोग बने नहीं हैं, उन बिना बने लोगों की तकदीर लिख लिख डाल। बस उस दिन से लेकर कयामत के, कयामत तक जो कुछ होना है उस पर कलम जारी हो गया। अब देखिए, उसी दुनिया के बनाने से लेकर के कयामत तक जो कुछ भी होना है कलम लिखना जारी कर दिया है। फिर खुदा ताला ने मछली पैदा की। अब देखिए, पहले तो बोला कि नून मछली का नाम है, मछली धरती से भी बड़ी है, धरती से धरती से ज़्यादा बड़ी है वो, जिस पानी पर वो टिकी हुई है। फिर यहाँ अल्लाह फिर बतला रहा है मछली को पैदा किया और पानी के खूब पानी के बुखारात यानी भाप बादल बुलंद किए। सुन लो दुनिया वालों, इब्राहिम खास करके सुन, तू सुन, तेरी बोलती तो बंद करा दी थी मैंने पहले ही, अब तू चिल्पो करने लगा है। दूसरी पानी के भाप से बुखारात भाप बादल बुलंद किए जिसमें आसमान बने। आसमान किससे बने ये सुने दुनिया वाले ज़रा। आसमान के माने खाली जगह होता है, लेकिन आसमान को अल्लाह बना रहे हैं किससे? जो वो पानी बनाया, जिस पानी के ऊपर मछली है, जो मछली पूरी दुनिया को अपने सर पर रखी हुई है, अपने पीठ पर रखी हुई है। ये क्या साइंटिफिक साइंस है, क्या विज्ञान है इनके पास? ये ज़रा बराए मेहरबानी दुनिया वालों को बहुत अच्छे ढंग से सुनने चाहिए। इससे आसमान बने और ज़मीन को उस मछली के पीठ पर रखा। अब फिर देखिए, फिर अब पहले बता दिया गया था, फिर उसके बाद ज़मीन बने। ज़मीन किस चीज़ से बना? यहाँ तो आसमान को बनाया गया कि पानी के भाप से बना, ज़मीन किस चीज़ से बनी? ओ इब्राहिम के बच्चे, ज़रा बता कर दिखा कि वो ज़मीन बनी किस चीज़ से। और उस ज़मीन को मछली के पीठ पर रखा, मछली ने हरकत की जिससे ज़मीन भी हिलने लगी। सुनिए इनका ज़मीन ज़मीन भी हिलने लगी, बस ज़मीन पर पहाड़ गाड़ कर उसे मजबूत और ठहरने वाली कर दिया। ओ दुनिया वालों, ज़रा बराए मेहरबानी सुनिए कुरान का विज्ञान, कुरान का साइंस, कि ज़मीन को ज़मीन बनाया किस चीज़ से बनाया कोई नहीं पता, ना इसका तफसील से इसका बयान किया गया। आसमान बनाया गया है कि उस पानी के भाव से, लेकिन ज़मीन किस चीज़ से बनाई गई नहीं बोला, जिसको यह अर्ध अर्ध चिल्ला रहा है। अर्ध की है, अर्ध है या अर्क है, ये देख ले। ज़मीन पर पहाड़ गाड़ कर उसे मजबूत और ठहरने वाली कर दिया। ज़मीन ठहरी हुई है पहाड़ के दबाव से।
फिर अपने इस आ, आपने इस आयात की तिलावत की। ये इब्न अब्बास, इब्न हातिम में ये लिखा हुआ है। अब दुनिया वाले ज़रा सुने, दुनिया वाले ज़रा विचार करें कि कुरान की आयतें ये साइंस के आधार पर साइंस के नज़दीक टिकने वाली है क्या? जिस अर्ध अर्ध चिल्ला रहा है, जिस ज़मीन ज़मीन चिल्ला रहा है, वो ज़मीन टिकी हुई है पहाड़ के दबाव से, पहाड़ गाड़ दिया अल्लाह ने। ये मैं नहीं कह रहा हूँ, ये कुरान तफसीर इब्न कसीर सूरा कलम की पहली सात आयात में जो बताया गया है, वो मैं उसकी तफसीर पढ़ करके आप लोगों को सुनाया। इसलिए मैं निवेदन कर रहा हूँ, मैं आप लोगों से ये निवेदन कर रहा था कि कुरान सही अर्थों में अल्लाह की कलाम है या नहीं, <clears throat> उसे भी मैं दिखा रहा हूँ। ला उक़सिमु बिमा तुबसिरून वमा ला तुबसिरून इन्नहु लक़ौलु रसूलिन करीम वमा हुवा बिक़ौलिन शाइरीन क़लीलन मा क़लीलन मा तुमिनून वला बिक़ौलिन काहीन क़लीलन मा तज़कुरून तंज़ीलुम मिन रब्बिल आलमीन। ये है सूरा हाक्का, आयत नंबर उन अड़तीस, उनचालीस, चालीस, इकतालीस, बयालीस, तैतालीस तक मैंने आप लोगों को सुनाया। फिर बदला देने की मजनून बयान करने के बाद मैं कसम खाता हूँ। देखिए अल्लाह कसम खा रहे हैं। ओ इब्राहिम, कसम खाने के अल्लाह को नौबत क्यों आई? अल्लाह के बात पर किसने यकीन नहीं किया था, किसने भरोसा नहीं किया था, जो अल्लाह कसम खा करके दुनिया वालों के अपने विश्वास में ले रहे हैं? उन चीज़ों को भी जिसने तुम देखते हो और उन चीज़ों को भी जिस जिनको तुम नहीं देखते, कि वह कुरान कुरान ये कलाम है एक इज्जत वाले फरिश्ते के लाया हुआ, बस जिस पर आया है वो रसूल अल्लाह है। यानी देखिए यहाँ क्या शब्द आया है, इन्नहु लक़ौलु रसूलिन करीम। ये कौल किनका है? रसूल का। यानी ये कलामुल्लाह नहीं है, ये कलाम है रसूल का, जो रसूल बतला रहे हैं और कुरान गवाह है। इन्नहु लक़ौलु रसूलिन करीम, ये कुरान खुद गवाह है, कुरान खुद कह रहा है ये कलाम किनका है? रसूल का है। और ये किसी शायर का कलाम नहीं है जैसा कि कुफ्फार आपको शायर कहते हैं, मगर तुम बहुत कम ईमान लाते हो। और ना किसी का, काहिन यानी अंदाजे से गैब की बातें बताने बताने वाले का कलाम है। जैसा कि बाज़ कुफ्फार आपको कहते हैं, तुम बहुत कम समझते हो। रब्बुल आलमीन की तरफ से भेजा हुआ कलाम है। अब यहाँ रब्बुल आलमीन की तरफ से भेजा हुआ कलाम ये बताया गया है। फिर फिर पहले जब बताया गया इन्नहु लक़ौल रसूलिन करीम, जब ये बता दिया गया है कि ये कौल, ये कहना रसूल का है, फिर अल्लाह का भेजा हुआ कलाम कहाँ से हो जाएगा? इसके तशरीह में क्या लिखा है? ये अजीम आसमानी किताब, इस किताब की चर्चा की जा रही है इस तफसीर इब्न कसीर में। अल्लाह ताला कसम खाता है। देखिए, अल्लाह ताला कसम खाता है किस लिए? अल्लाह के बातों पर भरोसा किसने नहीं किया? अल्लाह के बातों को विश्वास किसने नहीं किया? अल्लाह झूठ बोलते हैं, इसलिए अल्लाह को कसम खाने की आवश्यकता पड़ी। कसम खाने की नौबत तब आती है जब किसी के बात पर कोई दूसरा यकीन नहीं करता है, उस समय उसको कसम खाने की आवश्यकता पड़ती है। उससे पहले कसम कोई क्यों खाए, कब, किस लिए खाएगा भला? कसम खाने की नौबत तब आएगी जब मेरी बात पर कोई विश्वास नहीं करे, तो मैं कसम खा करके उनको विश्वास दिलाऊंगा या दिलाना चाहूँगा। तो यहाँ अल्लाह ताला कसम खाता है, ये मैं नहीं कह रहा हूँ, ये तफसीर इब्न कसीर में लिखा हुआ है। अपनी मखलूक में से अपनी उन निशानियों की कसम खा रहा है। अल्लाह उन मखलूक की निशानियों की कसम खा रहा है जिन्हें लोग देख रहे हैं और उनकी भी लोगों की निगाहों से पोशीदा है। पर इस बात पर कि कुरान करीम इसका कलाम और उसकी वही है, उतारा हुआ पैगाम है। कुरान क्या है? उसका कलाम है, लेकिन वहाँ इन्नहु लक़ौल रसूल करीम बताया गया, फिर यहाँ अल्लाह कह रहे हैं अल्लाह की कलाम है जो उसने अपने बंदे और अपने चुने हुए रसूल हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर उतारी है, जिसे उसने उसने अमानत के अमानत के अदा करने और रिसालत की तबलीग के लिए पसंद फरमा लिया है। रसूल करीम से मुराद हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। इसकी निस्बत हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ इसलिए की गई है कि जिसके जिसकी मुबल्लिग और पहुँचाने वाले आप ही हैं, इसलिए लफ्ज़ रसूल आए लाए भेजने वाले का होता है। यही वजह है कि सूरा तकबीर में इसकी निस्बत उस रसूल की तरफ उस रसूल की तरफ की गई है जो फरिश्तों ने फरिश्तों में से है। ये फरमाया है अल्लाह ने। अब यहाँ इन बातों पर कितने फ़र्क है, कितना मिथ्यावादी है, कितनी मिथ्यावादिता है, कितने झूठ फैलाया गया है, इसको आप देखें, इसको ज़रा विचार करें तो सच्चाई का पता लगेगा। इसलिए मैंने निवेदन किया कि इसमें से भी कुछ लोग ऐसे हैं जो कुरान को, कुरान मोहम्मद के लिए नहीं है ये कह रहे हैं, कुरान मोहम्मद के लिए कही है, कुरान मोहम्मद के लिए ही है, इसका अनेक सारा प्रमाण कुरान में ही मौजूद है। जो लोग कुरान को नहीं जानते हैं, भले ही वो लोग कहें इस बात को, लेकिन अपने को सच भी बता रहे हैं कि सच का मैं ठेकेदार हूँ और सच को वो जानता भी नहीं है। तो आज मैं इसका खुलासा और पड़ताल किया हूँ कि इब्राहिम ने जो बोला है वो सरासर झूठ है, गलत है। मैं कुरान से ही इसका सारा हवाला दिया हूँ। इसलिए मैंने बोला कि आसमान को तो बनाया अल्लाह ने, उस पानी जो बनाया उस पानी के भाव से, लेकिन अक्लमंद लोगों, मानव कहलाने वालों, पानी में भाप तब आती है जब वो गर्म हो। गर्म हुए बिना पानी से भाप निकलना कभी भी संभव नहीं है। ये कितने अक्लमंद लोग हैं, ज़रा आप लोग भी विचार करिए। वीडियो लंबी ना हो जाए, बड़ा ना हो जाए, इसीलिए मैं बहुत शॉर्ट में ही आप लोगों को इस इब्राहिम को दिया गया जवाब आप लोगों तक पहुंचाने के लिए ये बोल रहा हूँ। मैं अपने माननीय वकील साहब एडवोकेट सत्यकेतु जी का आभार व्यक्त करता हूँ कि जिन्होंने भली भांति आज से नहीं, मुझे आज उनतालीस वर्षों से जो मुझे जान रहे हैं, मेरे किए हुए कार्य को देखा है, नज़दीक से देखा है और सराहना किया है और अपने आगोश में मुझ जैसों को शरण दे करके मुझ जैसों को आगे बढ़ने के लिए सदा सर्वदा प्रोत्साहित भी किया है। केवल सत्यकेतु नहीं, उनके पिताजी प्रोफेसर रतन सिंह जी के बड़ा सानिध्य प्राप्त किया हूँ मैं। परम पिता परमात्मा की असीम अनुकंपा है कि ऐसे परिवार से मेरा संपर्क जुड़ा हुआ है और जिन्होंने इस चीज़ को सुन करके वो रह नहीं पाए और कहा पंडित जी देखिए ये क्या जवाब दे रहे हैं, आप बराए मेहरबानी इसको जवाब दीजिए। तो मैं ये दो टुक में जवाब इब्राहिम को दिया हूँ और इब्राहिम जो बोल रहा है उसमें कितना खोखलापन है ये भी आप लोगों को मैं कुरान से ही हवाला दिया हूँ, कुरान से ही प्रमाण दिया हूँ। आप लोग भी, मैं हिंदी वाला इसलिए दिया हूँ कि आप लोगों को पढ़ने में आसानी हो। मैं उर्दू वाला भी दे सकता था, लेकिन उर्दू में देने से केवल उर्दू के जानकार ही पढ़ पाएंगे, पर आप हिंदी भाषियों को जानकारी के लिए मैं हिंदी से ही उठा करके आप लोगों को दिया हूँ कि आसानी से आप लोग पढ़ सकें कि कुरान में किस तरीके से गप हाँका गया है, किस तरीके से गप बोला गया है। ये गप ही नहीं है अपितु गप गप है। इसलिए आप लोगों को मैं अपनी बातों को पहुंचाना युक्त युक्त समझा। इन्हीं शब्दों के साथ मैं वाणी को विराम की ओर ले जाना चाहूँगा।
और आर्य जनों से निवेदन करूंगा, ये वीडियो अच्छी लगे तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब करना न भूलना और आइकन बिल दबाना भी न भूलना, जिससे कि औरों तक ये बात पहुंच जाए। आप लोग शेयर करने में भी संकोच करते हैं, शेयर करने में कोई पैसा नहीं लगता और शेयर करना भी आप लोगों से नहीं हो रहा है। जो किस तरीके से मैं ये काम कर रहा हूँ, किस परिस्थिति में ये काम कर रहा हूँ, किस हालात में ये काम कर रहा हूँ, आप लोगों को भी जानकारी नहीं है। लेकिन इतना सब कुछ होने के बावजूद भी मैं काम सत्य सनातन वैदिक धर्म के लिए कर रहा हूँ, काम सत्य सनातन वैदिक धर्म को उजागर करने के लिए कर रहा हूँ। आज उनचालीस साल हो गया है। मेरा तुलनात्मक अध्ययन है, कॉम्पैरेटिव स्टडी है। एक तरफ कुरान है, दूसरी ओर वेद है और जितने भी मजहबी पुस्तक हैं उन सभी मजहबी पुस्तकों पर मैं बयान देता हूँ। किसी का विरोध करना मेरा मकसद और उद्देश्य नहीं है, ना मैं किसी के विरोध में बोलता हूँ, ना मैं किसी का विरोध करता हूँ। लेकिन यह इतना ज़रूर है कि मैं असत और अधर्म का विरोध करता हूँ। जहाँ असत है उस असत का विरोध मैं करता हूँ, जहाँ अधर्म है उस अधर्म का विरोध मैं करता हूँ, उसी पर ही मैं बोलता हूँ। इन्हीं शब्दों के साथ अपनी बातों को मैं यहीं पर विराम दे रहा हूँ। आप सब लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद। कहिए सत्य सनातन वैदिक धर्म की।